Hello everyone, I hope all are feeling well. जो भी जाओगे बढ़िया होंगे। और इस वीडियो में हम लोग IPC की धारा 300 को देखेंगे। आखिर IPC की धारा 300 क्या होता है और इसमें क्या सारी चीज़ें देखी जाती है, क्योंकि एक लड़का जो है वो कमेंट भी किया है, सर IPC धारा 300 के पे एक वीडियो बना दीजिए। तो आइए देखते हैं यहाँ पे IPC की धारा 300।
धारा 300 का विवरण। Bharatiya दंड संहिता की धारा 300 के अनुसार इसके पश्चात अपवादित मामलों को छोड़कर आपराधिक गैर इरादत मानव वध हत्या, यदि ऐसा कार्य जिसके द्वारा मृत्यु कारित हो गई हो या मृत्यु कारित करने के लिए आशय से किया गया हो, अथवा यदि कोई कार्य ऐसी शारीरिक क्षति पहुंचाने के आशय से किया गया हो जिससे उस व्यक्ति की और जिसको क्षति पहुंचाई गई है मृत्यु होना संभव हो, अथवा यदि वो कार्य किसी व्यक्ति को शारीरिक क्षति पहुंचाने के आशय से किया गया हो और वो आशित शारीरिक क्षति प्रकृति के मामूली अनुक्रम में मृत्यु कारित करने के लिए पर्याप्त हो, अथवा यदि कार्य करने वाला व्यक्ति यह जानता हो कि कार्य इतना असामान्य संकट है कि मृत्यु कारित होने की पूरी संभावना है, या ऐसी शारीरिक क्षति कारित होगी जिससे मृत्यु होना संभाव्य है और मृत्यु कारित करने या पूर्वकथित रूप की क्षति पहुंचाने का जोखिम उठाने के लिए बिना किसी क्षमा याचना के ऐसा कार्य करें। अपवाद के तौर पे देखते हैं, गैर इरादतन मानववध कब हत्या नहीं है। आपराधिक मानववध हत्या नहीं है यदि अपराधी उस समय जबकि वह गंभीर और अचानक प्रकोपन से आत्मसंयम की शक्ति से वंचित हो उस व्यक्ति की जिसने कि वो प्रकोपन किया था मृत्यु कारित करे या अन्य व्यक्ति की मृत्यु भूल या दुर्घटना वश कारित करे। ऊपर का अपवाद निम्नलिखित शर्तों के अधीन है। वह प्रकोपन किसी व्यक्ति का वध करने या क्षति पहुंचाने के लिए अपराधी द्वारा प्रतिहेतु के रूप में स्वेच्छापूर्वक प्रकोपन ना यह है कि वह प्रकोपन किसी ऐसी बात द्वारा ना किया गया हो जो कि विधि के पालन में हो या लोक सेवक द्वारा उसकी शक्तियों के विधिपूर्ण प्रयोग में की गई हो। यह कि वह प्रकोपन किसी ऐसी बात द्वारा ना किया गया हो जो निजी प्रतिरक्षा के अधिकार के लिए विधिपूर्ण प्रयोग में की गई हो। स्पष्टीकरण, प्रकोपन इतना गंभीर और अचानक था यह न था कि अपराध को हत्या की कोटि में जाने से बचा दे, यह तथ्य का प्रश्न है। उसके बाद IPC धारा 299 और 300 में अंतर क्या है, तो इसमें देखते हैं धारा 299 और 300 में अंतर। धारा 299 और धारा 300 IPC क्रम से दोषी हत्या और हत्या की परिभाषा से संबंधित है। धारा 299 के कारण के रूप में दोषी हत्या को परिभाषित करता है। मृत्यु के कारण एक इस तरह की शारीरिक चोट के कारण इरादे से मौत का कारण हो सकता है। इस ज्ञान के साथ इस तरह के कार्य से मौत होने की संभावना है। धारा 300 IPC हालांकि हत्या से संबंधित है, हालांकि 300 IPC में प्रदान की गई हत्या की कोई स्पष्ट परिभाषा नहीं है। इस न्यायालय द्वारा बार-बार इस ज्ञान के साथ इस न्यायालय द्वारा बार बार परिभाषित मृत्यु के कारण या इस तरह की शारीरिक चोट के कारण इरादे से मौत का कारण हो सकता है। इस ज्ञान के साथ कि इस तरह के कार्य होने से मौत की संभावना है, धारा 300 IPC हालांकि हत्या से संबंधित है, हालांकि धारा 300 IPC में प्रदान की गई है, हत्या की कोई स्पष्ट परिभाषा नहीं है। इस न्यायालय द्वारा बार बार कहा गया है कि अपराधी हत्या आत्महत्या है और हत्या प्रजाति है और यह भी हत्या है, दोषी गृहणी है, लेकिन इसके विपरीत नहीं है। धारा 300 IPC अपवादों के लिए और प्रावधान प्रदान है, जो धारा 304 के तहत हत्या और दंडनीय नहीं होने के लिए दोषी गृहिणी का गठन करेगा। जब इरादे और ज्ञान होगा तो वह धारा 304 भाग का मामला होगा, और यदि यह केवल एक मामला है, ज्ञान और हत्या और शारीरिक चोट का कारण बनने के इरादे से नहीं है, तो वह धारा 304 भाग का मामला होगा। हत्या के लिए एक अधिकतम और हत्या के लिए राशि नहीं अधिनियम के बीच पूर्वोदक भेद इस अदालत के कई फैसलों के सामने आया गया है। इसके साथ ही यदि एक ऐसी शारीरिक चोट पहुंचाने के इरादे से किया जाता है जिसके बारे में अपराधी जानता है, इससे इस व्यक्ति की मृत्यु होने की संभावना है जिसे नुकसान पहुंचाया गया। तीसरा है, यदि किसी व्यक्ति को शारीरिक क्षति पहुंचाने के इरादे से किया गया और पहुंचाई जाने वाली शारीरिक क्षति प्रकृति के समान अनुक्रम में मृत्यु कारित करने के लिए पर्याप्त। चौथा है, यदि कार्य करने वाला व्यक्ति जानता है कि यह इतना आसान खतरनाक है कि यह पूरी संभावना है कि इससे मृत्यु या ऐसी शारीरिक क्षति हो सकती है जिससे मृत्यु होने की संभावना है, और मृत्यु का जोखिम उठाने के लिए बिना किसी बहाने के ऐसा कार्य करता है या उपरोक्त अनुसार ऐसी चोट। जैसे नॉर्मली तौर पे देखते हैं, ए ने जेड को मारने के इरादे से उसे गोली मार दी, परिणामतः जेड की मृत्यु हो जाती है, ए हत्या करता है। ये जानते हुए कि जेड ऐसी बीमारी से पीड़ित है कि इसके झटक से उसकी मृत्यु होने की संभावना है, शारीरिक चोट पहुंचाने के इरादे से उस पर हमला करता है, आघात के परिणाम स्वरूप जेड की मृत्यु हो जाती है। ए हत्या का दोषी है। यद्यपि प्रकृति के समान अनुक्रम में यह आघात किसी स्वस्थ प्रकृति की मृत्यु के कारण बनने के लिए पर्याप्त नहीं हो सकता, लेकिन यदि ए ए नहीं जानते हुए जेड किसी बीमारी के तहत प्रसव पीड़ा कर रहा है, उसे ऐसा झटका देता है कि प्रकृति के समान अनुक्रम में किसी स्वस्थ व्यक्ति को नहीं मारता, तो यहाँ ए हालांकि वह शारीरिक चोट पहुंचाने का इरादा कर सकता है, वह हत्या का दोषी नहीं है यदि उसका इरादा मौत कारित करने का नहीं था तो, या ऐसी शारीरिक चोट पहुंचाने का नहीं था जो प्रकृति के समान अनुक्रम में मौत का कारण बनती है। क जानबूझकर जेड को तलवार से काटा या क्लब घाव देता है जो प्रकृति के समान अनुक्रम में किसी व्यक्ति की मृत्यु का कारण बन सकता है, परिणाम स्वरूप जेड की मृत्यु हो जाती है। यहाँ ए हत्या का दोषी, हालांकि उसका इरादा जेड की मौत का कारण बनने का नहीं था। ए बिना किसी बहाने में लोगों के भीड़ों पर भारी हुई तोपों से फायर करता है और उनमें से एक को मार डालता है। ए हत्या का दोषी है, हालांकि उसके पास किसी विशेष व्यक्ति को मारने की पूर्व निर्धारित योजना नहीं थी। अपवाद की बात करें तो जब गैर इरादत हत्या हत्या नहीं है, अगर आपराधिक गंभीर और अचानक उकसावे के कारण आत्मनियंत्रण की शक्ति से वंचित होकर उकसाने वाले व्यक्ति की मृत्यु का कारण बनता है या मौत का कारण बनता है तो गैर इरादत हत्या हत्या नहीं है। किसी अन्य व्यक्ति की गलती या दुर्घटनावश उपरोक्त अपवाद निम्नलिखित परंतुकों के अधीन है। यह है कि अपराधी द्वारा किसी व्यक्ति की हत्या उसे उकसान पहुंचाने के बहाने के रूप में उकसावे की मांग नहीं की गई है या स्वेच्छा से उकसाया नहीं गया। यह भी है कि उकसावे की कार्रवाई कानून के पालन में की गई है, किसी भी बात से नहीं की गई है या किसी लोक सेवकों द्वारा ऐसे लोक सेवकों की शक्तियों के वैध प्रयोग में नहीं की गई है। तीसरा है, यह है कि निजी रक्षा के अधिकार और वैध प्रयोग में की गई किसी भी बात से उकसावे कार्रवाई नहीं की गई। इसकी स्पष्टीकरण देखें तो क्या उकसावे गंभीर और अचानक इतना था कि अपराध से हत्या को श्रेणी के रूप में रोका जा सके। यानी यदि हम किसी के ऊपर हमला करते हैं और उसमें उसकी मौत होती है या मारने की कोशिश करते हो, धारा 300 के अंतर्गत आता है। एक भी चोट जिसके परिणाम स्वरूप मृत्यु हुई है उसे IPC की धारा 300 के खंड के तीन के प्रावधानों के तहत हत्या के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। हाल ही में गुजरात राज्य बनाम प्रकाश उर्फ पिंटू मीठालाल मुलवानी ऐसे करके एक मामले आए थे वहाँ पे, जिसमें क्या हुआ था, मारने की सज़ा के लिए वहाँ पे धारा 300 लगा था। यह धारा हत्या से संबंधित है, IPC की धारा 300। इसमें कहा गया है कि इसके पश्चात अपवादित मामलों को छोड़कर आपराधिक गैर इरादत मानव वध हत्या है। यदि ऐसा कार्य जिसके द्वारा मृत्यु कारित की गई हो या मृत्यु कारित करने के आशय से किया गया हो, अथवा यदि ऐसा कोई कार्य जिसकी शारीरिक क्षति पहुंचाने के आशय से किया गया हो जिससे उस व्यक्ति की जिसकी क्षति पहुंचाई गई हो मृत्यु होना संभव हो, अथवा तीसरा यदि वह कार्य किसी व्यक्ति को शारीरिक क्षति पहुंचाने के आशय से किया गया हो और वह आशयित शारीरिक क्षति प्रकृति के मामूली अनुक्रम में मृत्यु कारित करने के लिए अपर्याप्त हो, अथवा यदि कार्य करने वाला व्यक्ति यह जानता हो कि कार्य इतना असामान्य संकट है कि मृत्यु कारित होने की संभावना है और ऐसी शारीरिक क्षति कारित होगी जिससे मृत्यु होना संभव है, और वह मृत्यु कारित करने या पूर्वकथित रूप की क्षति पहुंचाने या जोखिम उठाने के लिए बिना किसी क्षमा याचना के ऐसे कार्य करता है। गैर इरादत मानववध कब हत्या नहीं है? आपराधिक मानववध हत्या नहीं है यदि अपराधी उस समय जबकि वह गंभीर और अचानक प्रकोपन से आत्मसंयम शक्ति से वंचित हो, उस व्यक्ति की जिसने कि वह प्रकोपन दिया था मृत्यु कारित करे या किसी अन्य व्यक्ति की मृत्यु भूल या दुर्घटना वश कारित करे। उपरोक्त अपवाद निम्नलिखित शर्तों के अधीन। वह प्रकोपन किसी व्यक्ति का वध करने या क्षति पहुंचाने के लिए अपराधी द्वारा प्रतिहेतु के रूप में स्वेच्छापूर्वक प्रकोपन न हो। यह है कि वह प्रकोपन किसी ऐसी बात द्वारा ना किया गया हो जो कि विधि के पालन या लोक सेवकों द्वारा उसकी शक्तियों के विधि पूर्वक प्रयोग में की गई। यह भी है कि वह प्रकोपन किसी ऐसी बात द्वारा ना किया गया हो जो निजी प्रतिरक्षा के अधिकार के विधि पूर्वक प्रयोग में की गई हो।
गैर इरादत हत्या की बात करें तो यदि यह निजी रक्षा के अधिकार का प्रयोग हो तो हत्या नहीं है। यदि गैर इरादत हत्या किसी लोक सेवकों द्वारा सद्भावना से की गई हो तो यह हत्या नहीं है। गैर इरादत हत्या हत्या नहीं है यदि यह बिना सोचे समझे किसी झगड़े या अचानक हुए झगड़े को पर के दौरान जोश में आकर की गई। गैर इरादत हत्या तब हत्या नहीं है जब किसी व्यक्ति की मृत्यु हुई हो, अठारह वर्ष से अधिक आयु का होते हुए भी मृत्यु का कारण बनता या अपनी सहमति से मृत्यु का जोखिम उठाता। इसी के साथ देखता है IPC की धारा दो सौ निन्यानवे। यह धारा गैर इरादत हत्या जो किसी व्यक्ति या मृत्यु कारित करने के आश से या ऐसी शारीरिक क्षति पहुंचाने के आश से जिसने मृत्यु होना संभव है, यह जानते हुए हो कि संभाव्य है ऐसे कार्य से मृत्यु होगी, कोई कार्य करके मृत्यु कारित करता है, यह गैर इरादत हत्या आपराधिक मानव वध का अपराध करता है।
IPC Indian penal code 300 वाला वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएंगे। जल्दी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।